गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों कैसे हैं आप लोग बढ़िया गड़ आज मैं आपको पेपर प्रोटेक्टर बनाना सिखा रही हूं बहुत इजी वे में आपका अपना प्रोटेक्टर होगा जिसे आप पेपर फोल्डिंग के दौरा सीख सकते हैं और अपना अपना प एक स्क्वाइर पेपर लेना है देखां स्क्वाइर पेपर लिया आपने और इसको बीच में से पहले आप फोल्ड कर देंगे बिल्कुल ऐसे फोल्ड करने के बाद आप इसको रियोपन करेंगे और सबसे पहले अपने पेपर को आप आधा इस तरीके से फोल्ड कर देंगे फोल्ड करके जो यह रिमेनिंग पार्ट है इसको भी आप फोल्ड कर लेंगे जब आप इसे खूलेंगे तो देखेंगे आप कि त्री इक्वल पार्ट में आपके तीन सेक्टर इक्वली पार्ट में डिवाइड़ हैं 60, 60 and 60 and the sum is 180 degree आप इसको वापस उसी तरीके से फोल्ड कर देंगे जब आप फोल्ड करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे यह एंगल तो हो गया बिटा आपका 60 degree आपको एक राइट एंगल मिल गया है 90 degree और रिमेनिंग कितना रह गया 30 degree 60, 90 and 30 once again 180 degree अब आप क्या करेंगे इस पेपर को ऐसे सीधा लेंगे और आप देखेंगे यह वाला जो एंगल है उपर वाला यह 30 degree है जब आप इसे खोलेंगे यह पूरा एंगल कितना है 60 degree तो 30 degree को आपने जो रिमेनिंग पार्ट बचा है उसको इस तरीके से फोल करेंगे half यह कितना degree हो गया 15 degree यह पूरा मिला कि हो गया 45 degree आपका हो गया 45 degree 75 degree and this one is again 90 degree almost आपका protector बनके तयार हो गया देखिए easiest way of making protector of your own आप आज ट्राइ कीजिए अपना protector अपना बना के और फिर मेजर कीजिए thank you and have a nice day